हाय गाइस, आज है Lesson नंबर 15 एंड आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ RELEASE के ऊपर। फास्ट बॉलिंग के अंदर सबसे जो लास्ट पॉइंट है किसी भी बॉलर का बॉल के साथ में वो RELEASE पॉइंट ही होता है, और वो अच्छा होना बहुत ज़रूरी है कि अगर आपका RELEASE पॉइंट अच्छा नहीं होगा तो आपकी बॉलिंग में स्पीड नहीं आ पाएगी। अगर आपका रिस्ट इधर उधर हिलेगा तो आपकी स्विंग नहीं मिलेगी और पेस नहीं मिलेगी, बाउंस नहीं मिलेगा। तो लास्ट पॉइंट जो है RELEASE, वो अच्छा होना बहुत ज़रूरी है और उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं, कैसे होना चाहिए, उन सब के ऊपर आज मैं आपसे बात करूंगा और आपको बताऊंगा कैसे आप अपना RELEASE अच्छा कर सकते हैं और ज़्यादा विकेटें और ज़्यादा अच्छी बॉल डाल सकते हैं मैचेस के अंदर या फिर अपने जहाँ भी आप प्रैक्टिस करते हैं कैसे आप इंप्रूव कर सकते हैं चीज़ों को। अगर RELEASE पॉइंट की मैं बात करूँ तो अगर आप किसी एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपसे बात करूँ, कोई बंदूक है, बंदूक को जब किसी भी आप डायरेक्शन में रखेंगे वो उसी तरफ गोली निकलती है। तो ये भी एक तरीके से आपका RELEASE पॉइंट वही है, जो लास्ट पॉइंट आप जैसे आपका डायरेक्शन होगा उसी तरफ आपका बॉल निकलेगा। अगर आप बॉलिंग के टाइम पे RELEASE पॉइंट में आए एंड यहाँ से जब आप आने के बाद अगर आपका रिस्ट ऐसे टेढ़ा हो गया या इस तरफ हो गया तो कभी भी उस तरीके से आप पावर नहीं लगा पाएंगे बॉल के पीछे जो लगनी चाहिए। आपकी पावर आधी हो जाती है जब भी आपका रिस्ट इधर उधर हिलता है। तो हमेशा सबसे पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जो आपका रिस्ट, जो आपका पाम, जो फिंगर और पूरा फोर आर्म, जब आप आएंगे RELEASE के टाइम पे तो ये बिल्कुल स्ट्रेट होना चाहिए। यहाँ से बिल्कुल एक बॉल के पीछे आपका फिंगर्स होनी चाहिए, आपके रिस्ट होनी चाहिए और उसके बाद आप रिस्ट लगाए बॉल के ऊपर। आपको कॉक करने के बाद आपको रिस्ट हिट करनी है विकेट के ऊपर। तो इस तरीके से आप चीज़ों को छोड़ते टाइम आपको ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज़ कि आपका जो रिस्ट पोजीशन है वो एकदम स्ट्रेट हो, फिंगर्स बॉल के पीछे हो। जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी, ये मेरी फिंगर्स बॉल के बिल्कुल पीछे है, रिस्ट मेरी बॉल के बिल्कुल पीछे है। तो जब मैं यहाँ पर RELEASE पॉइंट पे आपको ध्यान रखना है, जब आप ऊपर आएंगे तो आपको पाम आपका बैट्समैन की तरफ दिखाने की कोशिश करनी है। जब भी अपने आप से आप बॉल RELEASE के टाइम पे सोचे कि आपका जो पाम है ये बैट्समैन को आप दिखाए, पाम आपका बैट्समैन को दिखाओगे तो आपकी जो फिंगर्स और जो आपका फोर आर्म है ये बिल्कुल स्ट्रेट रहेगा एंड आप ज़्यादा बॉल के पीछे पावर लगा पाओगे। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखनी है, जब आप ऊपर आएंगे तो यहाँ पे आपको रिस्ट को यूज़ करना आना चाहिए। एक तरीके से लॉक करने के बाद में आपको एक स्नैप देना है, एक तरीके जैसे आपने सांप को देखा होगा जैसे डंक वो मारते हैं उस तरीके से आपको एक स्नैप देना है रिस्ट के ऊपर। जब ये वो कब आएगा, जब आप यहाँ पे रिस्ट को टाइट रख के एंड इस तरीके से आप हिट करोगे बॉल को, तो आपको यहाँ लॉक रखना है और विकेट के ऊपर मारना है ज़ोर से। आपको बॉल बस आके फेंक नहीं देनी, आपको बॉल को हिट करना है, अपने माइंड में रखना है कि बॉल को आपको मारना है विकेट के ऊपर ज़ोर से। तो सबसे पहली चीज़ तो आपको ये ध्यान रखनी है कि आप बॉल को विकेट पे पाम और रिस्ट के साथ में सीधा हिट करें। दूसरी चीज़ आपको जो ध्यान रखनी है वह है आपका जो RELEASE पॉइंट है वो हाईएस्ट होना चाहिए। मतलब कहने का क्या है कि अगर मैं बॉलिंग पे आऊँगा यहाँ से और जब मैं आऊँगा तो ये मेरा बिल्कुल हाई आर्म है। जितना आपका बॉल हाई आर्म से छूटेगा उतना ज़्यादा बेटर आपको बॉल में बाउंस मिलेगा, उतना ज़्यादा बॉल आपका सीधा जाके लेट स्विंग होगा और उतने आपको बॉलिंग के अंदर विकटें मिलेगी। अभी अगर मेरा हाई आर्म की जगह मैं थोड़ा सा थोड़ा जनरली हल्का फुल्का इधर उधर होता है क्योंकि आउट स्विंग और इन स्विंग के लिए आपको हल्का करना होता है, लेकिन अगर ये बहुत ज़्यादा नीचे जाएगा या बहुत ज़्यादा इधर जाएगा तो देखेंगे आपके RELEASE पॉइंट आपका यहाँ पे और यहाँ पे बहुत फ़र्क है, तो वो RELEASE पॉइंट डाउन हो जाने से क्या आपको बाउंस नहीं मिल पाता उस तरीके से, वो स्विंग करने में भी आपको दिक्कत होती है। तो हाई आर्म जितना रहेगा, हल्का फुल्का आउट स्विंग और इन स्विंग के लिए एडजस्ट होता है वो, लेकिन वो बहुत ज़्यादा नहीं करना आपको कि अगर आप आउट स्विंग फेंकने के लिए यहाँ से जा रहे हैं या फिर इन स्विंग फेंकना तो बहुत इधर चले गए, वो नहीं करना। जितना हो सके कोशिश करना है कि हाई आर्म रखे, जितना लंबे से लंबा रहोगे एक्शन के अंदर उतना ज़्यादा विकेट के ऊपर हिट कर पाओगे बॉल को और उतना ज़्यादा बॉल आपका लेट स्विंग होगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। दूसरी चीज़ जो RELEASE में है कि आपका आर्म पाथ, मैंने पहले भी वीडियो में बताया था कि आर्म पाथ जितना आपका लंबा होगा उतना आप ज़्यादा तेज़ बॉल डाल पाओगे, जितना आपका आर्म पाथ छोटा चलेगा उतनी कम फोर्स लगती है। तो जितना आपका आर्म पाथ आने के बाद में पूरा जितना बड़ा सर्कल बन के आएगा बॉलिंग आर्म के साथ में, उतना ज़्यादा आप हाई आर्म रहोगे, उतना ज़्यादा आपका रिस्ट अच्छा लगेगा और आपकी बॉल में ज़्यादा पावर आएगी। तो ये चीज़ें आपको RELEASE के टाइम पे ध्यान रखनी है। आने वाले वीडियोस में मैं आपसे बात करूंगा ग्रिप में कि आउटस्विंग की ग्रिप क्या है, कैसे रिस्ट लगानी है, फिंगर्स कौन सी लगती है, किस किस तरीके से स्विंग कराई जा सकती है, इन स्विंग कैसे होती है। आने वाले लेसन्स के ऊपर उन सब के ऊपर हम बात करेंगे आज की वीडियो में। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि आपको रिस्ट, आपका जो RELEASE पॉइंट है बहुत इंपॉर्टेंट है और इनको आप कैसे ठीक कर सकते हैं इसके ऊपर मैं आपसे बात ज़रूर करूँगा। आ, सबसे पहले तो बेसिक ड्रिल आपने काफ़ी बॉलर को देखा होगा, वो ऐसे बैक स्पिन करते हैं बॉल के अंदर। तो ये जो ड्रिल है खाली ऐसे बॉल को उछालते नहीं है इसके अंदर, बॉल को आपको एक लास्ट टाइम पे फिंगर्स को फील करना आना चाहिए। जैसे कि अभी बॉल आप देख रहे हैं ये, तो एक तो आप फ्री टाइम में या जब भी आपको टाइम मिले इस चीज़ को करते रहे, अपने प्रैक्टिस में ज़रूर इंक्लूड करें। दूसरी चीज़ आप कर सकते हैं, आप खड़े होके 10 मीटर दूर या फिर विकेट कीपर के नेट के अगेंस्ट आप अपना रिस्ट पोर्शन सीधा रखने की प्रैक्टिस करें, बॉल को छोड़े। इस प्रैक्टिस को मैं जनरली बहुत ज़्यादा करता हूँ स्विंग कराने की, क्योंकि सेम पोजीशन पे कंट्रोल करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तो ये सारी बातें आपको RELEASE में ध्यान रखनी है। जैसे मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बताया कि आपकी जो फिंगर्स, आपका जो पाम, रिस्ट एकदम बॉल के पीछे होनी चाहिए, क्योंकि अगर ये पीछे नहीं होगी तो आप कितनी भी ज़्यादा जान लगा ले वो वाली पेस आपके बॉल में नहीं आ पाएगी। तो ये सीधा होना बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ में आने वाले लेसन्स में आपको मैं RELEASE पॉइंट कैसे कैसे डिफरेंट होता है, कैसे आप लेंथ के साथ एडजस्टमेंट कर सकते हैं वो बताऊंगा, और स्विंग कैसे करानी है। अब आने वाली जो वीडियोज़ है हमारी थोड़ी स्किल बेस्ड होगी, साथ में मैं आपको करके भी दिखाऊंगा कैसे आउट स्विंग करनी है, कैसे इन स्विंग करनी है, कैसे बाउंसर्स, यॉर्कर, अलग अलग तरीके की बॉलें डालनी है, उन सबको मैं आपको सिखाऊंगा कैसे आप सीख सकते हैं। और ज़रूर चैनल को अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें, वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, क्योंकि आप शेयर करोगे अपने दोस्तों के साथ में तो ज़्यादा उनको भी हेल्प मिलेगी, वो भी इंप्रूव कर पाएंगे अपनी गेम में। और ऐसी चैनल पर बने रहे। Thank you so much.